दोस्तो संजे लेला भंसाली की मुस्ट रूटेट फिल्म गंगु बाई काठियावाडी रिलीज हो चुकी है फिल्म की शुरुआत गंगा की परसनल लाइफ से होती है जो धीरे धीरे गंगु में बदल जाती है और फाइनली गंगु बाई पे खतम होती है बेस्ट पार्ट फिल्म इस आलिया भट और विजयराज कमाल का परफॉर्मेंस इस तिल देट विर्जो तुझे क्या लगता है गंगु बाई गु खाती है ट्रेलर देखने के बाद मुझे लगा था आलिया भट गंगु बाई के रोल में कैसी लगी गी बट हैट सॉफ टू हर एंद डेरेक्टर अप दिस फिल्म संजे लीला भंसाली ने कोई भी कसर नहीं छोड़ी है इस फिल्म को बहतरीन बनाने में चाहे वो फिल्म का कलर हो या डैलोग्स हो या फिल्म का स्क्रिप्ट हो हर जगह ये फिल्म खड़े उतरती है Everything of this movie is pitch perfect फिल्म की कास्ट के बात करूँ तो विजे राज ने कमाल का performance दिया है कमाठी पुरा रजिया भाई का था रजिया भाई का रहेगा आजे देवगन और सीमा पावा ने भी अपने रोल को बखू भी निबाया है बट इसके बाद भी I feel many important aspects of गंगु भाई's life is completed in हरी That's why climax part is little weak Technical aspects की बात करें तो फिल्म का BGM and mixing is outstanding Now you must be thinking कुछ बुरा भी है या सब कुछ अच्छा है तो guys let me tell you film drags a bit after intermission Intermission के पहले film is mind-blowing But after that it turns more into linear way Clamax is not at par First time Sanjay Leela Bhansali की फिल्मों के songs उतने अच्छे नहीं लगे Film की length मुझे बहुत जादा लगी इसे at least 15 to 20 मिनेट कम किया जा सकता था But after all this I will say it's a biographical film And you can watch it once Yes, it's lengthy and bit preachy at the end Watch it for some amazing performance and brilliant dialogue writing If you like this video, do like, share and subscribe my channel See you soon